Yojana इन हिंदी यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। ladli bahana yojana के अंतर्गत दिए जाने वाले बारह सौ पचास रुपये की धनराशि महिलाओं को जो मिलेगी मई महीने की, वह इस तारीख से खाते में आएगी, जिसमें एक पॉइंट उनतीस करोड़ महिलाओं को फ़ायदा होगा। जी हाँ, जो मुख्यमंत्री ladli bahana yojana है उसके अंतर्गत जो बारह सौ पचास रुपये की धनराशि महिलाओं को दी जाती है वह मई महीने में इस तारीख से खाते में आएगी और किस तारीख से खाते में आएगी और यह बारह सौ पचास रुपये की जो धनराशि दी जाएगी वह एक पॉइंट उनतीस करोड़ महिलाओं को दी जाएगी। तो यह मई महीने में, वैसे तो आपको हर महीने की दस तारीख को यह पैसा दिया जाता है, लेकिन मई महीने में किस तारीख में आपके खाते में यह पैसा आएगा और क्यों आएगा हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा, लेकिन इससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री ladli bahana yojana की एक पॉइंट उनतीस करोड़ लाभार्थी बहनों के लिए महत्वपूर्ण खबर है। त्योहारों को देखते हुए मुख्यमंत्री ने तय समय से पहले पाँच अप्रैल को योजना की ग्यारहवीं किस्त के लिए पंद्रह सौ छिहत्तर करोड़ रुपए की धनराशि जारी कर दी है। देखिए, जो इस अप्रैल महीने की किस्त थी वह पाँच अप्रैल को ही जारी कर दी गई थी, क्योंकि त्योहारों के देखते हुए यह पहले ही जारी कर दी गई थी। इसके तहत प्रत्येक बहनों के खाते में बारह सौ पचास रुपये भेजे गए। अब अगली किस्त मई में जारी की जाएगी। संभावना है कि लोकसभा चुनाव की आचार संहिता को देखते हुए बारहवीं किस्त भी समय से पहले ही भेजी जा सकती है। हालांकि अभी तक इसकी आधिकारिक पुष्टि होना बाकी है। जैसे कि आप जानते हैं कि लोकसभा चुनाव है और आचार संहिता को देखते हुए जो बारहवीं किस्त है वह मई महीने में आपको समय से पहले ही दी जा सकती है, लेकिन इसकी अभी तक कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। लाडली बहना के नियम के तहत हर महीने की दस तारीख को करोड़ों बहनों के खाते में बारह सौ पचास रुपये भेजे जाते हैं, लेकिन इस बात चैत्र नवरात्र और गुड़ी पड़वा को देखते हुए ग्यारहवीं किस्त दस की जगह पाँच अप्रैल को भेजी गई थी। जैसे कि आप जानते हैं कि चैत्र नवरात्र हैं और गुड़ी पड़वा को देखते हुए ग्यारहवीं किस्त का जो पैसा था वह पाँच अप्रैल को ही खाते में जारी कर दिया गया था। अब अगली किस्त दस मई को जारी की जाएगी, लेकिन लोकसभा चुनाव और आचार संहिता को देखते हुए संभावना जताई जा रही है कि दस ग्यारहवीं किस्त की जगह बारहवीं किस्त भी समय से पहले ही जारी की जा सकती है। इसकी आधिकारिक पुष्टि होना बाकी है। चुनाव के कारण प्रदेश की ओर से किस्त दस अक्टूबर की बजाय पहले चार अक्टूबर को यानी छः दिन पहले ही जारी कर दी गई थी। तो यह जो बारहवीं किस्त है आपको मई महीने में आपको समय से पहले ही खाते में आ सकती है। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो लाइक शेयर comment जरूर करिएगा।